कोरोना की दूसरी लहर के कहर के बीच एक और अच्छी खबर आई है DRDO की दवा 2DG के बाद एक और दमदार दवा भारत में आई है ये दो दवाओं का कॉक्टेल हैं जिसे वंडर ड्रक के नाम से भी जाना जाता है वंडर ड्रक को सुइस फार्मा ने बनाया है और जानी मानी मेडिसन कमपनी सिपला इसे बाजार में उपारेगी इसे कोविड एंटी बॉडी कॉक्टेल भी कहा जा रहा है इस विदेशी दवा को मरीजों में हलके से लेकर गंभीर और हाई रिस्क वाले मामलों के इलाज के लिए इस्तमाल किया जाएगा यूवा हो ये बुजर्ग सभी के इलाज में इसे कारगर बताया जा रहा है ये उन लोगों के इलाज में कारगर होगी जो कोरोना से कमभीर रूप से क्रसित हैं लेकिन ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है जाने माने डॉक्टर और मेदान्दा अस्पताल के चेर्मिन डॉक्टर नरेश ट्रेहन ने बताया कि ये मोनोथ्रोनल एंटिबॉडी बनाने की प्रक्रिया है जो कि वाइरस को ब्लॉक कर देती है ये दवा मानव कोशिकाओं के प्रोटीन से वाइरस को न्यूटरिशन नहीं लेने देती जिससे वो आगे नहीं बढ़ पाता ये दो दवाओं का कॉक्टेल है इसे देने से वाइरस कोशिकाओं में खुस नहीं पाता कोरणा की दूसरी लेहर के बीश ये दपा बड़ी रहात देने वाली साबित होगी. So that's the effectiveness of these two monoclonal antibodies, it's called a cocktail because there are two of them. And there is one is known as Caseribimab and the other is known as Imdevibab. Now these are mixed just before administration to a patient, and these two act in tandem with each other. And they block different areas so that the virus is unable to enter the cells and get nutrition वही डॉक्टर ट्रेहन ने बताया कि इसके आने से ज्यादतर लोग अस्पताल जाने से बच जाएंगे और जो अस्पतालों में हैं उनकी जल्दी रिकवरी होगी डॉक्टर ट्रेहन ने बताया कि मेदान्ता हॉस्पिटल खुद बुद्वार को इसे लॉंच करने जा रहा है इसे नसो और स्किन दोनों के जरीए दिया जा सकेगा इसमें दो दवाओं को मिला कर इलाज होता है जो कि आसान है एक घंटे तक रियाक्शन देखा जाता है पोगे एक इसे स्कारिम प्रूण तो और मेर्म झाने लुड्या इसे ले जाए च्रूण अर प्मट्रेंग च्छ्छूं रहा है अजरूण The only thing is that it needs to be monitored for one hour after it is administered so that if somebody is getting a reaction, and the reaction can be like fever, chills, some people may get a rash, or in only one case has there been an anaphylactic reaction which was severe, but it was managed and the patient survived. So that has not been a problem in this particular therapy. अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपती डोनाल ट्रम्प को कुर्णा होने पर यही वंडर ड्रग दी गई थी, जिससे वो हफ्ते भर के अंदर दुरुस्त हो गए थे. माना जा रहा है कि तेजी से कुर्णा के इलाज में वंडर ड्रग कारगार साबित होगी. एसा दावा किया जा रहा है कि ये दवा एक घंटे के अंदर ही असर दिखाना शुरू करतेगी. लेकिन ध्यान रहे कि इसे डॉक्टर की सलापर ही लेना होगा.